दोस्तों ना दिन बदलेगा ना रात बदलेगी ना बदलेंगे चांस इतारे दोस्तों ना दिन बदलेगा ना रात बदलेगी ना बदलेंगे चांस इतारे बदलना है तो खुद को बदलो क्यों बैठे हैं दूसरों के सहारे नमशकार मैं हूँ आपका अपना दोस्त राम परकाश ठाकोट माइंड ओपरेशन अकादमी हिमाचल परदेश से आज आपके लिए खुबसूरत वीडियो लेकर के आया हूँ आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए सब्सक्रिप्शन के बगल में वेल आइकन है उसको प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाले टाइम में आपको इंपोर्टेंट वीडियो की नोटिपिकेशन टाइम पर मिल सकें चलिए दोस्तों शुरू करते हैं क्या आप जानना चाहते हैं कि हमें मेडिटेशन क्यों करनी चाहिए कहानी के बाद उस वीडियो का जब हम कंकल्यूजन निकालेंगे तो इन सभी प्रशनों के जवाब आपको मिल जाएगी एक बार एक और थी, एक गाओं में रहती थी उसके पास एक गाय थी और वो हर रोज मेडिटेशन करती थी मेडिटेशन करते करते उसके मन में एक भाव आया और वो भाव ए आया कि गाये को मैं चारा तो हरोज खिला रही हूँ क्यों ना मैं आज गाये को रोटी खिलाऊं एक दिन वो गाये को रोटी खिलाती है और उसके मन को शांती मिलती है कि मैंने गौव माता को रोटी खिलाई और दूसरे दिन दुबारा मेडिटेशन करती है उसके मन में दुबारा भावाता है और दूसरे दिन गाये को दुबारा से रोटी खिलाती है वैसे करते करते तीसरे दिन, चौथे दिन, पांचवे दिन, छटे दिन, साथवे दिन एक दो महिने हो जाते हैं रोटी खिलाते खिलाते, दो महिने के बाद जैसे वो गाये के मुँखे पास रोटी रखती है और थोड़ी देर के बाद बिल्ली आती है और बिल्ली गाए अभी रोटी नहीं खाती है और उसके खाने से पहले उस रोटी को उठाके ले जाती है एक दिन होता है ऐसा दूसरी दिन दुबारा से औरत रोटी रखती है और बिल्ली आती है बिल्ली उस गाय के इसे के रोटी को उठा के ले जाती है तिसरे दिन दुबारा औरत गाये के पास रोटी रखती है और बिल्ली आती है बिल्ली गाये के हिस्से की रोटी उठा के ले जाती है ये सिलसिला आठ दस दिन चलता है और और औरत मेडिटेशन करते करते हैं एक चीज सोचती है कि ये गाहे की हिस्से की रोटी बिल्ली क्यों खा रही है। क्या ये सही कर रही है। तो दोस्तो ओरत के मन में अचानक से नगड़ी भावाता है और नगड़ी भावाने के बाद वो दूसरे दिन एक प्लाइनिक बनाती है। सुबह उटती है, मेडिटेशन नहीं करती है। और मन में सोचती है कि आज मैं इस बिल्ली को कुछ ऐसा खिलाओंगी जिससे की बिल्ली मर जाए। वो अगले दिन सुबह उट करके एक रोटी बनाती है, उसमें जहर मिला देती है। उस रोटी को गाए के पास रखती है और बापिस आ जाती है, गाए को थोड़ा दूर रखती है और घर बापिस आती है, जैसे घर बापिस आती है तो मेडिटेशन करने बैठी होती है, मेडिटेशन करती है, जैसे वो अपने ब्रिधिंग के उपर ध्यान देती है, उसको अ दुबारा से दूसरी रोटी रख लेती है वहां पे और दूसरी रोटी दुबारा से बिल्ली आती है और आ करके उठा के वहां से ले जाती है मतलब गाये की हिस्से की रोटी बिल्ली उस दिन भी ले गई अब दोस्तों वो औरत एक मिनान से शांती से मेडिटेशन करती है और शाम को उसका एक बेटा होता है और बेटा काम करने गया होता है कहीं पर कई महिनों से और वो वहां से बापीस आ रहा होता है और आते आते चिला रहा होता है He was screaming and shouting मा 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 और कहता है कि जल्दी से गेट खोलिए बहुत ज़्यादा भुख लगी है मुझे रोटी दीजिए मैं तीन दिनों से भुखा हूँ ये तो भला हो उस बिल्ली का कि वो सामने से रोटी लेकर के आ रही थी उसके मुझे वो रोटी चूटी और मैंने वो रोटी खाई और मैं तो जंगल में लंबा पड़ा वा था और मेरे से चला नहीं जा रहा था I was totally lethargic I didn't take even a single step when I had चपाती उसके बाद मैं चलने लाइक बना और बड़ी मुश्किल से यहां तक पहुँचाँ औरत के माइंड में एक दम से बाद स्ट्राइक कर गई Oh my God अगर meditation नहीं की होती तो शायद मेरे मन में वो positive भाव नहीं आता positive भाव नहीं आता तो मैं गुसे में रहती और उस बिल्ली का तमाशा देखती रहती कि कब जैसे वो बिल्ली जहर वाली रोटी ले जाती अगर वो बिल्ली जहर वाली रोटी ले गई होती तो शायद वही जैरवाली रोटी आज मेरा बेटा खाता और मैं अपने बेटे का मुह नहीं देख पाती अब दोस्तो वाट इस दा मोरल अफ इस स्टोरी अगर वो औरत मेडिटेशन करने नहीं बैठती आँखे बंद नहीं करती ब्रिधिंग के ओपर ध्यान नहीं देती तो शायद उसके मन में वो भाव आता ही नहीं कि वो जैरवाली रोटी बापिस लानी है उसके मन में वो पॉजिटिव थिंकिंग आती ही नहीं वो तमाशा देख रही होती और बिल्ली उस रोटी को उठा के ले जाती वो जंगल में उस रोटी को मुह से छोड़ती और उसका बेटा उस जैरवाली रोटी को खाता और वो अपने बेटे का मुह जीवन में कभी नहीं देख पाती और उसका बेटा मर चुका होता अब दोस्तों हमने कहा कि meditation करना क्यों जुरूरी है हमारे जीवन में बहुत बार ऐसी नगड़ी भावात है बहुत बार नगड़ी बेटी आते है जब हम meditation करते हैं तो हमारे mind की जो intensity है हम alpha state में आते हैं हमारा जो गुसा होता है वो control हो जाता है और हम present moment में आ जाते हैं उससे कि हमारे cell tissue organ proper way में काम करना शुरू करते हैं और दोस्तों इससे हमारे thoughts की जो intensity है वो भी कम हो जाती है और blood का circulation भी proper way में सही से circulate होता है और मन के भाब भी change हो जाते हैं जैसे मैंने कहा था कि meditation हमें क्यों करने चाहिए इससे एक तो फाइदा मिलता है हम कई प्रकार की बिमारियों से बस सकते हैं दूसरा benefit हमने बताया था कि इससे गुसरा control होता है तिसरा मन के भाब भी से change होते हैं अगर आप किसी के प्रति नेगडिव सोच रहे हैं नुकसान उस इंसान का नहीं हो रहा है cellular level पे आपके cell, tissue, organ बीक होते जा रहे हैं इसलिए हमें किसी के बारे में negative नहीं सोचना है किसी के बारे में बुरा नहीं सोचना होता है क्यूंकि दोस्तों दाने दाने पे खाने वाले का नाम लिखा होता हैं जिसके जो भागया में है वो भाग करके भी आएगा जो भागया में नहीं है वो आ करके भी चला जाएगा अब meditation जब हम नहीं करते हैं तो एक चीज आमारे साथ घटित होती है फिर हमारे आसपास की जो भी negative news हैं हम सुन रहे हैं, negative बाते सुन रहे हैं उसके according हम अपने decision लेते हैं, उसके according हमारे मन के भाब change होते हैं अब एक interesting बात इसमें और हैं, जिस ब्यक्ति के बारे में आप negative सोच रहे हैं, उसकी negative energy भी आप अपनी तरफ attract कर रहे होते हैं वो ब्यक्ति तो अपने जिवन में मजे ले रहे हैं, बट उसकी negativity को आप अपनी तरफ reflect कर रहे हैं इसलिए दूसरे के बारे में negative नहीं सोचना है, उसका impact cellular labor पे आपको ही पड़ेगा, उसका नुक्सान आपको ही होगा अब करना का है, daily meditation कीजिए, meditation से सारी चीजे control में आ जाएगी और दूसरी बार दोस्तो, बिल्ली जब उस गाय की इससे की रोटी ले जा रही थी, तो इससे हमें एक चीज़ समझाने चाहिए कि दाने दाने पे खाने बाले का नाम लिखा होते हैं, जिसके भागया में जो है, वो भाग करके भी आएगा जो भागया में नहीं है, वो आ करके भी चला जाएगा, अगर आपके भागया का कोई ले जा रहा है, कोई सकरने की कोई जरूरत नहीं है और एक चीज़ सोचना है, कि शायद वो आपका था ही नहीं, और जो आपको मिल रहा है, उसका respect कीजिए और उसी पल में खुश रहिए, दोस्तो मेडिटेशन का परसाइस हमने सुबह पांच बजे, पिछले तीन महिनों से चलाया है ठीक पांच बजे मेडिटेशन करवा रहा है, पांच से छे बजे, ब्रहम मुरुत में हर रोज अगर आप भी मेडिटेशन करना चाते हैं, तो आप हमारे साथ कॉंटेक्ट कर सकते हैं, दिएगे नमबर पे संपर्क कर सकते हैं और इसके लाबा बहुत ही जल्द आपके साथ ओनलाइन, recorded spoken English के, memory power के, mind power के, NLP के course के साथ मैं introduce हो जाऊंगा और दोस्तों आप live webinar अटेंड करना चाते हैं या live classes लगाना चाते हैं, spoken English की, memory power की, mind power की, NLP की, तो आप दिएगे नमबर पे संपर्क कर सकते हैं और offline अगर आप आना चाते हैं तो mind operation अकादमी जुगंदर नगर डिस्टिक मंडी हिमाचल परदेश में आप offline भी spoken English का course कर सकते हैं, mind power का course कर सकते हैं, memory power का course कर सकते हैं, NLP का course कर सकते हैं और इसके अलाबा आप अपनी counseling भी करवा सकते हैं, और एक और खबर आपके लिए, अगर आप mentoring लेना चाते हैं, तो आप मेरी mentoring भी ले सकते हैं, किसी भी परकार की आपके life में जो भी problem चली है, mentoring one year की होगी, जो आपको आपकी हर एक problem से बाहर निकालेगी, उमीद है ये वी आपके नए सिखने के जजबे को salute करता हूँ, पूरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्याबाद, नमस्कार